हाई फ्रेंड्स वेलकम बैक टो माई चैनल खाना पकाना आज के हमारी किड्स स्पेशल रेसिपी है वेज माइक्रोडें इसे बनाना बहुत इज़ी यहाँ पर हमने बहुत ही जट पर सिफ दस मिनट में इतनी हेल्दी और इतनी टेस्टी रेसिपी लाए है आप इस वीडियो कर एंड तक जरूर देखिएगा और एक बार जरूर ट्राइ करिएगा अगर आपको मेरी रेसिपी पसना है तो लाइक करिए कमेंट करिए अगर आप हमारे चैनल पर फर्स टाइम आया है तो हमारे चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए चलिए इसे बनाना शुरू करते है यह आपकेट माइक्रोनी कर लिये है उसके अंदर हमने डबल कॉंटिटी पाने लिए है इसमें हम एक चमश तेल दाल देते है तेल इसलिए दाला जाता है ताकि यह जब पकता है वो बॉइल होता है तो एक दूसरे को चिपके नहीं इसलिए इसमें हम स्वादनों सा नमक दाल और इसे इस तरीके से बॉइल करेंगे कि यह जो माइक्रोनी है वो अच्छे से गल जाए तब तक करना है और बाकी का पानी हमें इसे फेक देना है सिर्फ सुखा उपर का निकाल लेना है इसमें इसे बॉइल होने के बाद में इसे पानी में नहीं रखना है यह देखिए य अगर आप तीखा पसंद नहीं करते हैं तो आप हरी मिर्ज को थोड़ा लंबा कट करके भी दाल सकते हो यह तो आप इसे स्किप भी कर सकते हैं यहांपर हम प्यास दाल देते है जो कांदी पति की जो प्यास होते है न कांदी खाजी की वह आले प्यास हैं यहाँ पर हमने यूजकि यहांपर पांड़ को कर देते हैं इसकाचा अभा एक है इसे 50% पकाएंगे यह देखिए यहाँ पर हम इसे ढख कर आदे मिनट के लिए पका लेते हैं यह देखिए फ्रेंट्स आदे मिनट बाद इसका कलर कुछ चेंज हो गया है बहुत ही अच्छा दिक रहा है यह कलर यहाँ पर अभी हम जो सोया सॉस होता है न वो एक चमच दालेंगे और एक चमच हम यहाँ पर चिंग्स का रेड चिली सॉस यूज़ कर रहे हैं और इसे अच्छी तरह से हम मिक्स कर लेते हैं और चलाते हैं आदे मिनट तक हम इसे पकाएंगे यह देखिए आदे मिनट बाद यह कुछ इस तरह का हो गया है इसमें हम पास्टा मसाला दाल देते हैं आपके हाँ पर जो अब वो दाल सकते हैं यहाँ पर हमने हाफ पैकेट ही यूज़ किये हाफ पैकेट हम बाद में यूज़ करेंगे और इसे अच्छी तरह से मिक्स कर इसमें हम थोड़ा से नमक डाल देते हैं, हमने अलड़ी माइक्रोणी को बॉल करते वक्त दाल चुके, इसलिए यहाँ पर से भाजी की कॉंटिटी की हिसाब सही दालेंगे, इसके अंदर हम जो माइक्रोणी को बॉल करके, पानी निकाल कर चान कर रखे वे यह दाल देते हैं यह देखी, आप देख सकते हैं कितना चुटा चुटा बनावाईए, यह जब हम तेल डालते हैं तो उससे इस तरह की के माइक्रोणी बनती है, तो आप इस टिप्स को ज़रूर देहन में रखके बनाईएगा, तो बहुती पॉफेक्ट और बहुती टेस्टी बनता है इस त मासतामसाला डालेःे इसलिए अभी हम इसमें हाफ मसाला और अएडर कर रहे हैं और इसमें हम थोड़ा से जो कांदी की भाजी होती है वो दाल देते हैं, और इस से अच्छी तरह से मिक्स कर लिते हैं यहाँपर हमें लास्ट में जा empez ब sunflower काना नहीं है क्योंकि हमने सारी च यह देखिए फ्रेंट्स वेच माइक्रोनीर रेडी है आपको यह मेरी रेसिपी पसंद आई हूँ या नहीं प्लीज हमें कमेंट करके जरूर बताईएगा और एक बड़ जरूर ट्राय करिएगा और अगर आपको मेरी रेसिपे पसना आती हो तो लाइक करिए, कमेंट करिए और हमारे चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए और हो सके तो जादे सादे शेयर करिए हमारा ये वीडियो देखने के लिए दिल से थैंक यू बाबाई, कल फिर मिलेंगे